रणबीर कपूर की फिल्म संजूग की कमाई बॉक्स ओफिस पर लगता जारी है। पर तेजी से कमाई करके एक और बैंचमार्क स्थापित किया है जिससे आने वाली फिल्मों के लिए रास्ता मुश्किल जरूर हो सकता है। संजूग फिल्म ने पहले हफ्ते शुक्रवार को 34.75 करोड शनिवार को 38.60 करोड फिल्हाल यह देखना दिसचेस्प होगा की रंडबीर की संजूग की तरहां धड़क भी बॉक्स ओफिस पर अपनी पकड मजबूत कर आएगी या फिर नहीं संजूग की बात करें तो 300 करोड के जादू या अंख्रे को छूने के बाद संजूग रंडबीर के करिया की पहली ब्लॉक बस्ट फिल्म बन गई है। राजकुमार हिरानी के निर्देशन में बनी संजूग का बजट 100 करोड रुपे है। हालाकि फिल्म को ओडियन्स और क्रिटिक्स से अच्छा रिस्पॉंस मिला है। संजूग फिल्म ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ओफिस पर 500 करोड से ज्यादा की कमाई की है। प्रवीवार को 46.7 करोड और सोमवार को 25.35 करोड मांगलवार को 22.1 करोड पुदवार को 18.9 करोड और गुरुवार को 16.1 करोड रहा। वहीं दूसरे हफ़ते के शुक्रवा की कमाई 12.9 करोड शनिवार को 22.02 करोड प्रवीवार को 28.05 सोमवार को 9.25 करोड मंगलवार को 8 करोड, बुदवार को 6.9 करोड, गुरुवार को 5.75 करोड, शुक्रवा 4.4 करोड, शनिवार 4 करोड कमाई की, वही रवीवार की कमाई को मिलाकर संज्यूग फिल्म का कुल कलेक्शन करीब 307.55 करोड रहा, रंडबीर की संज्यूग के पास कमाई करने के लिए अब केवल 4 दिन ही बचे है, जिसकी वजह शशान खेतान की, फिल्म धड़क है, धड़क फिल्म 20 जुलाई को रिलीज हो जाएगी, धड़क फिल्म से श्री देवी की बेटी जाहनवी कापूर बॉलिवुड में डेब्यू कर रही है, ऐसे में लोगों में उन्हें स्क्रीन पर देखने की उच्सुकता काफी है, ऐसे में संजीव की सिनेमा घरों में कम स्क्रीम्ज रह जाएंगी जिसका सीधा असर कलेक्शन पर पड़ेगा, संजीव की रफ्तार को देख कर कहा जा सकता है कि तीसरे शुक्रवा तक यह फिल्म 320 करोड तक की कमाई कर सकती है, क्रिप झाल